वैसे फ्रेंड्स आपको भी यहाँ पे वेरिफिकेशन में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रही होगी, जैसे कि यहाँ पे जैसे आप व्हाट्सअप ओपन करते हैं, वेरिफिकेशन में अपना नंबर डालते हैं, वेरीफाई करते हैं, तो आपके सामने यहाँ पे ये वाला इंटरफेस आता है। तो यहाँ पे साफ साफ बताया जाता है कि आपने कई बार यहाँ पे रजिस्टर करने का ट्राई किया है, ये आ रहा है, या सिंपल सी बात है आपने कोड अभी अभी सेंड किया वो कोड ही नहीं आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाते हैं, जैसे हम व्हाट्सअप में रजिस्टर करने जाते हैं, अपना नंबर ऐड करते हैं, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे हम जैसे वेरीफाई करने जाते हैं तो आगे हमारे सामने ओटीपी डालने का ऑप्शन आता है। तो सिंपल सी प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे ओटीपी डिटेक्ट नहीं होता है या ओटीपी नहीं आता है। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। आज के इस वीडियो में इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जानने वाले हैं। तो my name is Mahesh, welcome to MH creator channel. हम प्रॉब्लम एंड सॉल्यूशन के रिलेटेड एंड साथ में अकाउंट रिकवरी रिलेटेड कई सालों से यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो जो जानकारी मैं देने वाला हूँ वो पर्सनल यहाँ पे जो जो भी मैंने ट्रायल किया अभी तक उस बेस पे मैं बताने वाला हूँ। मतलब जो सॉल्यूशन मैं देने वाला हूँ वो सच में आपकी मदद करेगी अगर ध्यान से आप वीडियो को एंड तक देखेंगे तो। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक ही रिक्वेस्ट, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इस तरह के हेल्पफुल वीडियो हम बनाते रहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करना। लाइक की बात की है तो 300 लाइक का ही टारगेट है फ्रेंड्स, सिर्फ इस टारगेट को कंप्लीट करिए। कोई भी दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, टारगेट हिट होते ही उस टॉपिक के रिलेटेड आपको वीडियो गारंटेड दिख जाएगा। तो सॉल्यूशन क्या है फ्रेंड्स, सॉल्यूशन यहाँ पे ही है। सेकंड सॉल्यूशन जो सबसे पहले यूज़ करेंगे तो ये बेटर रहेगा। जैसे कि यहाँ पे रिटर्न रिसीव कोड, इसके ऊपर क्लिक करना है, नीचे कॉल मी का ऑप्शन है, कॉल मी से करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे फ़ोन ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो जाएगा, बट जो फ़ोन नंबर है ये आपके फ़ोन में होना चाहिए। अगर फर्स्ट ऑप्शन मतलब यहाँ पे resend SMS in seven hours मतलब सेवन घंटे के लिए वेट करने के लिए बोला जा रहा है। तो फ्रेंड्स अभी आपको क्या करना है मैं बताना चाहूँगा। यहाँ पे जैसे ये आ जाता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद जो भी व्हाट्सअप आप यूज़ कर रहे थे उसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है एंड यहाँ पे ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद स्टोरेज यूसेज के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ से clear cache and clear data पे क्लिक करके डिलीट करना है। अब आगे नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, सिंपली व्हाट्सअप को फिर से ओपन करना है। जैसे व्हाट्सअप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है, यहाँ पे अलो के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर सिंपली आपको डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको ओके के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले ये चेक करना है कि सिम आपके फ़ोन में है या नहीं, ये आपके ही फ़ोन में होना चाहिए। अब बस कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है एंड कॉल से वेरिफिकेशन करना है। कॉल आ जाएगा, ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा, आपको कट नहीं करना है, डायरेक्ट वेरीफाई हो जाएगा आपका व्हाट्सअप विदाउट एनी प्रॉब्लम के। अगर फ्रेंड्स कॉल की भी आपकी लिमिट यहाँ पे ख़त्म हो गई, जैसे कि यहाँ पे डिडेंट कोड पे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक नहीं हो रहा है एंड यहाँ पे टाइमिंग भी आ गए, तो इस टाइम तक आप वेट कर सकते हैं। बट मैं एक सजेशन देना चाहूँगा जो सबसे बेटर है। मैंने अभी तक जो भी अकाउंट प्रैक्टिकल यहाँ पे ट्राई किए, मैंने कई बार अपना व्हाट्सअप अनइंस्टॉल किया, इंस्टॉल किया, अनइंस्टॉल किया, इंस्टॉल किया, काफ़ी बार किया, मुझे करेक्ट पता है।
तो फ्रेंड्स अभी ये जो 1 घंटा बोल रहे हैं ना, तो आपको क्या करना है, इस टाइमिंग को देखना ही नहीं, बस यहाँ पे 24 एक दिन तक पूरा वेट करना है, व्हाट्सअप को ही ओपन ना करें। अगर 1 घंटे के बाद ओपन करेंगे तो फिर से ये टाइम आगे बढ़ जाएगा। तो आपको क्या करना है, अभी व्हाट्सअप को ओपन नहीं करना है, वेरिफिकेशन करने का ट्रायल नहीं करना है। 24 घंटे एक दिन तक यहाँ पे ट्राई नहीं करना है। दोनों भी ऑप्शन यूज़ कर सकते हो, पहला रिसेंड एसएमएस, बट उस समय आपको क्या करना है, जो आपका फ़ोन है उसमें जो सिम है, रिसेंट एसएमएस ऑप्शन यूज़ करते समय बोल रहा हूँ, वो सिम आपके दूसरे फ़ोन में ऐसे नॉर्मल फ़ोन में डाल सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, ये एक दिन के बाद तब तक वीडियो को सेव करके रख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से सब स्टेप फॉलो करना है, मोबाइल नंबर डालना है, वेरीफाई करना है, कोड आ जाएगा। रिसेंट एसएमएस पे क्लिक करने के बाद कोड आ जाएगा, मतलब यहाँ पे नॉर्मल फ़ोन में कोड आ जाएगा। इस कोड को बस यहाँ पे आपको डाल देना है विदाउट एनी प्रॉब्लम के, गारंटेड फ्रेंड्स वेरीफाई कर पाएंगे अपने अकाउंट को। फिर भी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व नहीं होती है, मतलब एक दिन के बाद आप इस वीडियो को सेव करके रखें पहले, उसके बाद इसी वीडियो पे फिर से आ जाना है, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, होती है सॉल्व बट बाई चांस अगर नहीं होती है तो ऐसे स्थिति में फ्रेंड्स आपको क्या करना है, टेम्पररी व्हाट्सएप बिजनेस में जो मोबाइल नंबर डालना है वहाँ से वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद वहाँ पे आपका कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा, वहाँ से आप बढ़िया आसान से वेरीफाई कर पाएंगे, टेम्पररी उसे यूज़ कर सकते हैं। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एंड ये प्रॉब्लम अगर अभी आपको आ रही है तो आपको क्या करना है, पहले तो इस प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट निकालना है। बिल्कुल सिंपल मेथड है एंड जेन्युइन मेथड है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 3 डॉट पर क्लिक करना है, हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिससे ये पार्ट यहाँ पे कैच कर लेगा व्हाट्सएप ऑटोमेटिकली, क्योंकि यहाँ से ही हम कर रहे हैं। अब आपको क्या करना है, this doesn't answer my question इस वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद जो स्क्रीनशॉट निकाला था वो यहाँ पे प्लस के ऊपर क्लिक करके उसे यहाँ पे ऐड करना है। तो स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ आपके सामने। तो स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे ऐड किया। ऐड करने के बाद ऊपर यहाँ पे जो प्रॉब्लम है ये एक्सप्लेन करना है। तो फ्रेंड्स इस तरह का आपको प्रॉब्लम लिख देना है। ये बिल्कुल एक्यूरेट प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे लिखा है। ये जो प्रॉब्लम है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। कॉपी नहीं कर पा रहे तो आपको क्या करना है, इस वीडियो के शेयर के बटन पे क्लिक करना है। शेयर के बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद इस वीडियो की यूआरएल को कॉपी करना है एंड इस यूआरएल को आपको क्रोम ब्राउज़र में पेस्ट करना है। वहाँ से इसी वीडियो को आपको देख लेना है। वहाँ से आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहाँ पे बड़ी आसान से यहाँ पे आप जो फॉर्म जो रिपोर्ट है फ्रेंड्स उसे कॉपी कर पाएंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करना है, ये ज़रूर करें। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, this doesn't answer my question इस वाले ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना है। क्लिक करते ही ईमेल का ऑप्शन आएगा, ईमेल के ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली उस जगह की इन्फॉर्मेशन नीचे आ जाएगी, आपने कहाँ से मतलब क्या प्रॉब्लम आ रही है ऑटोमेटिकली व्हाट्सअप को पता चल जाएगा। यही स्टेप आप फॉलो करेंगे तो व्हाट्सअप करेक्ट डिटेक्ट कर पाएगा कि एक्चुअली आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब आगे आपको क्या करना है, रिपोर्ट को सीधे सेंड करना है, कुछ भी नहीं करना है, अब बस वेट करना है। ओके, इस वीडियो को सेव करके रखें।
24 आवर्स के लिए, मतलब एक दिन तक आपको वेट करना है, कुछ भी नहीं करना है। एक एक घंटे के बाद यहाँ पे ट्रायल करने के लिए बोला जाता है, बट एक एक घंटे के बाद ये फिर से आ जाता है। तो प्लीज़ ओपन नहीं करेंगे तो सबसे बेस्ट है फ्रेंड्स। मुझे कॉल पे भी काफ़ी लोग यहाँ पे बोलते हैं, कांटेक्ट करते हैं, काफ़ी फ्रेंड कांटेक्ट करते हैं, तो मैं डायरेक्टली उनको यही सजेशन देता हूँ, जिससे बाद में वो बताते हैं कि मेरा जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो गया। और एक बात, ईमेल सेंड करने के बाद आपको इस तरह का ईमेल भी आता है एंड यहाँ पे भी वही इन्फॉर्मेशन दी है कि यहाँ पे आपको मतलब एक दिन तक वेट करना है बोला जाता है। वहाँ पे जब वेरीफाई करते हैं वहाँ पे बोला जाता है कि 7 घंटे वेट करें, 1 घंटे वेट करें। आपको यहाँ पे एक दिन तक वेट करना है फ्रेंड्स। ओके, ये ईमेल में भी रिस्पांस में आपको डायरेक्टली बताया जाएगा। तो फ्रेंड्स अब वेट करने के बाद ऑटोमेटिकली आपका गारंटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो के नीचे ही आप मुझे सेव करके रखो पहले वीडियो को, इस वीडियो के नीचे ही आप मुझे कमेंट करने वाले, मैं गारंटी देता हूँ। अब जाते जाते यहाँ पे भी कोई दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स में बताओ, कोई भी शंका हो तो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर यहाँ पे लिख दीजिए। जाते जाते फ्रेंड्स यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब करो, कोई भी प्रॉब्लम आती है उस टॉपिक रिलेटेड हम वीडियो बनाते हैं, छोटे मोटे प्रॉब्लम के ऊपर भी वीडियो बनाते हैं, तो कमेंट ज़रूर करना। जाते जाते अकाउंट रिकवर किसी को करना है तो यूट्यूब में आप सर्च कर सकते हो, टॉपिक आगे MH Creator लिख देना है, नहीं तो फ्रेंड्स स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट भी है तो इसे भी चेक कर सकते हो। धन्यवाद।